नमस्कार बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्षा पहली पाठ छे नाम वाले शब्द क्या है बच्चो पाठ का नाम नाम वाले शब्द अथात नेमिंग वर्ड्स क्या बोलेंगे नाम वाले शब्द हांजी बच्चो इस पाठ में क्या है आओ जाने नाम वाले शब्द बच्चो जैसा कि आपको पता ही है हर एक चीज का कोई न कोई क्या होता है नाम होता है जैसे आपका नाम, मेरा नाम, हमारे विध्याल्या का नाम, हमारे शहर का नाम हर एक चीज का क्या है नाम है उसी तरह इस चैप्टर में आज हम पढ़ेंगे नाम वाले शब्द क्या है बच्चो संसार में सभी का कोई ना कोई नाम होता है नाम से ही सब की क्या होती है पहचान होती है अगर मैंने आपको बुलाना हो तो क्या करूँगी मैं आपका नाम लोगी ना अगर मुझे कोई चीज चाहिए मैं उसका नाम लोगी आप लोगों को भी अगर किसी को बुलाना है अपने फ्रेंट को तो क्या करोगी उसका नाम लोगे ना हाँ तो क्या है इस संसार में हर एक चीज का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है कोई ना कोई नाम होता है और उसी नाम से हम क्या करते हैं उसे बुलाते हैं जैसे आप से कोई पूछता है आपके विध्यालय का क्या नाम है तो आप नाम बताते हो ना तो उसी तरह इस पार्ट में भी हम पढ़ेंगे नाम वाले शब्द बच्चो इस संसार में हर चीज का कोई ना कोई नाम होता है हम उन्हें उनके नाम से ही बुलाते हैं देखो एक पिक्चर दिखाई दे रही है यहाँ पे दिखाई दे रही है आपको किसकी पिक्चर है यह कौन से स्थान की पिक्चर है क्या बोलते हैं इसको इसको बगीचा बोलते हैं या फिर उपवन बोलते हैं पिछले पार्ट में हमने पढ़ा था ना शब्द आये थे वर्नों को जोड़कर शब्दों का निर्मान होता है शब्द क्या बना था उसमें उपवन तो वो क्या बन गया था शब्द उपवन तो वो क्या है जो वर्नों के मेल से क्या बने शब्द बने और उसी तरह से वर्नों के मेल से किसका निर्मान होता है नाम का निर्मान होता है और बच्चो हर एक चीज को बुलाने के लिए क्या होता है उसके नाम से हम उसे संबोधित करते हैं उसे बुलाते हैं हां जी बच्चो इस चीतर में हमें बहुत कुछ दिखाई दिखाई दे रहे हैं और उसका क्या है हर एक चीज का कोई ना कोई नाम है है ना देखो दिखाई दे रहा है ना आपको हाँ तो क्या है इस बगीचे में बहुत सी चीजें है उन हर एक चीज का क्या है नाम है देखो जैसे लड़का, लड़की, गुबारा, फुवारा, आइस क्रीम, पेड, गेंद, माली, जूला, आदी ये सबी क्या है नाम है, नाम शब्द है देखो दिखाई दे रहा है ना जैसे लड़का खेल रहा है, एक लड़की है वो स्विंग्स करी है और एक माता पिता है जो बैठे हुए हैं वहाँ पे और एक बच्चा इस्क्रीम खा रहा है, माली क्या कर रहा है, पोदों को पानी दे रहा है, बच्चे जूला जूल रहे हैं, और ये सब क्या है, इनके नाम है, तो इस चैप्टर में क्या बताया गया है, इस पार्थ में क्या बताया गया है, कि संसार में हर एक चीज का कोई ना नाम होता है और उसी नाम के द्वारा हम उन्हें क्या करते हैं? बुलाते हैं आपको भी अगर किसी चीज की अवशक्ता होती है तो आप मम्मा से कैसे बंगते हो उसका नाम लेकर मंगते हो न तो क्या है? नाम वाले शब्द. जब हमें कोई चीज चाहिए होती है तो हम उसके नाम से उसे बुलाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं नाम वाले शब्द हांजी बचो अब क्या है इस पार्ठ में हमने क्या सीखा है सभी लोग चीजों और जगों के नामों को नाम वाले शब्द कहते हैं हर एक चीज का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है लोगों चीजों और जगों के नामों को नाम वाले शब्द कहते हैं कि हर एक चीज का कोई ना कोई नाम है इसलिए उसे क्या कहेंगे नाम वाले शब्द क्या कहेंगे नाम वाले शब्द हांजी बचो जैसे हमारी कक्षा में और भी कई चीजे हैं जैसे आप लोग जिस पे बैठते हो बैंच और क्या देखते हो ब्लैक बोर्ड, टेबल ये सब क्या है? इन चीजों के नाम है तो वो क्या होएंगे? नाम वाले शब्द सबी लोगों के चीजों के और जंगों के नामों को नाम वाले शब्द कहती है जैसे हमारे विध्यालय का नाम तो आप जैसे कोई भी पूछते है तो कौन से विध्यालय में पढ़ते हो तो आप नाम बताते हो ना तो ये क्या कहलाती है? नाम वाले शब्द कहलाती है धन्यवाद बच्चों